हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आपका पुनः आज के इस नए वीडियो में स्वागत है। और इनके पिछले वीडियो में हमने कक्षा 9वी गणित प्रश्न बैंक, गणित का मैं आपका प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन के डेली वीडियोस ला रहा हूँ वार्षिक परीक्षा की तैयारी के लिए। तो गणित प्रश्न बैंक में से हमने ब्रिज कोर्स का, है ना, ब्रिज कोर्स का हमने इसके पिछले वीडियो में हमने प्रश्न दसवें तक का हल देख लिया था। तो आज के इस वीडियो से हम प्रश्न ग्यारहवें से का हल देखने वाले हैं ना, प्रश्न ग्यारहवें के बाद के बाद हम हल देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए अब हम वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने प्रश्न ग्यारहवां खोल कर रखा है। प्रश्न ग्यारहवां क्या है, सुहानी अपने बचत बैंक खाते में प्रति माह साढ़े सत्ताईस सौ रुपये जमा करती है ना। कितने रुपये जमा करती है? साढ़े सत्ताईस सौ रुपये जमा करती है। तीन वर्ष पूरे होने तक वह कुल कितनी राशि जमा कर चुकी होगी? आपको बताना है कि जब सुहानी एक महीने में साढ़े सत्ताईस सौ रुपये जमा कर दे रही है तो इस प्रकार से यदि वे हर महीने अपने बचत बैंक खाते में साढ़े सत्ताईस सौ रुपये जमा करती रहे तो आप आ, बताइए, कैलकुलेशन करके बताइए कि आ, जो सुहानी है वे तीन वर्ष, तीन वर्ष अर्थात छत्तीस महीना ना, एक वर्ष में कितना महीना होता है? बारह महीना होता है। तो बारह गुणे तीन कर दो तो कितना महीना हो जाएगा? छत्तीस महीना हो जाएगा। अर्थात भाई छत्तीस महीने में कुल कितने रुपए जमा कर देगी, आपको यह बताना है। तो देखिए हम इस प्रश्न को सोल्व करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे, मतलब है ना, खाते में, खाते में प्रति माह, आप नोट्स बनाते भी चलिए है ना, ताकि आपको किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। खाते में प्रति माह जमा रुपए बराबर से कितने रुपए जमा करती है? साढ़े सत्ताईस सौ रुपये वह जमा करती है। इसलिए हम इसका आंसर निकालेंगे। क्या लिखेंगे हम बाद में? तीन वर्ष। और जैसे कि मैंने आपको बताया तीन वर्ष में कितने महीने होते हैं? छत्तीस महीने। तो हम इसको लिख सकते हैं तीन वर्ष अथवा छत्तीस महीने में जमा राशि, तो बराबर से हम लिख देंगे, है ना। अब हमको अंदाज़ा लगाना है एक महीने में जब साढ़े सत्ताईस रुपये जमा कर दे रही है तो वो तीन महीने छत्तीस महीने में कितने रुपए जमा करेगी। तो हमें छत्तीस महीने में जमा राशि निकालने के लिए हमें साढ़े सत्ताईस सौ में छत्तीस का गुणा कर देना पड़ेगा। तो देखिए एक महीने जमा राशि कितनी है? साढ़े सत्ताईस सौ है। साढ़े सत्ताईस सौ में हम सिंपल इसे छत्तीस का गुणा कर देंगे। तो करिए आप गुणा, साढ़े सत्ताईस सौ हमने इधर लिखा, इधर हमने लिखा छत्तीस गुणित छः में शून्य का गुणा करें कितना आ गया? शून्य आ गया। छः पंचा तीस का जीरो हासिल का तीन, छः सात बयालीस, बयालीस और तीन पैंतालीस का पाँच हासिल का चार, छः दूनी अठारह, अठारह और चार होता है बाईस गुणित तीन शून्यम शून्य, पाँच तिया पंद्रह का पाँच हासिल का एक, सात तिया इक्कीस और एक कितना हो गए बाईस का दो हासिल का दो, है ना। और तीन दूनी छः, छः और दो कितना हो गया, आठ हो गया। अब इनको जोड़ दो आप सिंपली से, जीरो का जीरो, जीरो का जीरो, पाँच और पाँच दस का जीरो हासिल का एक हो गया, दो और दो चार, चार और एक यहाँ पर पाँच हो गया, आठ और दो दस यहाँ पर हो गया। तो देखिए इसका आंसर कितना आ जाएगा। सॉरी यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है ना, यहाँ पर छः दूनी बारह, बारह और चार कितना हो जाएगा, बारह और चार यहाँ पर सोलह हो जाएगा, है ना। ये मिस्टेक को सुधार लेंगे हम। जीरो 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 जीरो, पाँच और पाँच दस का जीरो हासिल का एक हो गया, छः दो आठ, आठ हो रहे यहाँ पर कितना हो गया, नौ हो गया, है ना। यहाँ पर आठ हो रहे कितना हो गया, नौ हो गया। अर्थात आंसर कितना आ गया हमारा, आंसर आ गया हमारा निन्यानवे हज़ार रुपये, निन्यानवे हज़ार रुपये हमारा आंसर आ गया। अर्थात सुहानी जो है वे तीन वर्ष पूरे होने तक वे कुल निन्यानवे हज़ार राशि जमा कर चुकी होंगी। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए छात्रों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रश्न बारहवां है हमारा, आरोही क्रम में लिखिए, है ना। इन जो संख्या दी है आपको, इनको आपको आरोही क्रम में लिखना है। पहली संख्या है चार दशमलव पाँच, दूसरी पाँच दशमलव चार, तीसरी पाँच दशमलव एक, चौथी एक दशमलव नौ। अब सबसे पहले आप समझिए आरोही क्रम क्या होता है। आरोही क्रम को हम क्या कहते हैं, बढ़ता हुआ क्रम कहते हैं, है ना। क्या कहते हैं हम उसे, बढ़ता हुआ क्रम। अर्थात जो संख्या है इसमें वह बढ़ते जाती है। सबसे शुरू में सबसे छोटी संख्या आती है, फिर है ना, सबसे शुरू में सबसे छोटी संख्या आती है, फिर उसके बाद बड़ी संख्या आती है, फिर उसके बाद बड़ी संख्या आती है, फिर इस प्रकार से सबसे बड़ी संख्या आती है। तो अर्थात आरोही क्रम क्या होता है, बढ़ता हुआ क्रम होता है। और अवरोही क्रम क्या होता है, अवरोही क्रम होता है मतलब घटता क्रम। अर्थात इसमें जो संख्या है वह घटती है। सबसे शुरू में सबसे बड़ी संख्या आएगी, फिर उसके बाद छोटी संख्या आएगी, फिर इस प्रकार से आपकी सबसे छोटी संख्या आती है। तो देखिए यहाँ पर आपको आरोही क्रम में जमाना है, अर्थात बढ़ते हुए क्रम में जमाना है। तो हम आरोही क्रम में जमाने के लिए करेंगे क्या, सबसे पहले हम सबसे छोटी संख्या लिखेंगे। तो जैसे कि आपको दिख रहा होगा इसमें सबसे छोटी संख्या क्या है, इसमें सबसे छोटी संख्या है एक दशमलव नौ। उसके बाद एक दशमलव नौ से थोड़ी बड़ी संख्या क्या है, उससे थोड़ी बड़ी संख्या है चार दशमलव पाँच, तो हम लिख देंगे चार दशमलव पाँच। फिर देखिए चार दशमलव पाँच से थोड़ी बड़ी संख्या कौन सी है, पाँच दशमलव एक है, तो हम पाँच दशमलव एक को भी लिख देंगे। इसके बाद देखिए सबसे बड़ी संख्या क्या है, इन चारों में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, इन चारों में सबसे बड़ी संख्या है पाँच दशमलव चार। तो इस प्रकार से सोल्व करा जाता है।
आरोही क्रम में सबसे पहले हम छोटी संख्या लिखते हैं, सबसे छोटी संख्या लिखते हैं, फिर उससे बड़ी, फिर उससे बड़ी और फिर से सबसे बड़ी हम लिख देते हैं। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है, आरोही क्रम अर्थात बढ़ता हुआ क्रम, हम संख्या को बढ़ते हुए क्रम में लगाते हैं, और अवरोही क्रम अर्थात घटता क्रम अर्थात इसमें हम संख्या को घटते हुए क्रम में लिखते हैं। इस बात को आपको याद रखना है। चलिए अब हम प्रश्न तेरहवें की तरफ पढ़ते हैं। प्रश्न तेरहवा है हमारा, दी गई आकृति है ना, यहाँ पर आपको एक आकृति गई है, दी गई है, दी गई आकृति के चार बटा सात भाग को छायांकित कीजिए। छायांकित या फिर हम इसे रेखांकित भी कह सकते हैं, है ना। यहाँ पर देखिए आपको एक वृत्त दिया गया है, एक आकृति दी गई है, इसमें देखिए सात खांचे बने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात खांचा बना है। इसमें से आपको सात में से चार भाग को आपको रेखांकित या फिर छायांकित करना है। तो सिंपली से हमको करना क्या है, यहाँ पर टोटल सात खांचे बने हैं, सात में से हमको चार जो खांचे हैं उनको रेखांकित कर देना। चलिए अब हम इसको रेखांकित कर देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमने सिंपली से इसके चार खांचे को रेखांकित कर दिया है, बचे हैं यहाँ पर तीन खांचे। तो इस प्रकार से आपको इन प्रकार के प्रश्नों को सोल्व करना पड़ता है। चलिए अब हम प्रश्न चौदहवें की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न चौदहवां है हमारा भाग देने वाला क्वेश्चन है, है ना। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, भाग दीजिए। किसका भाग दीजिए, 500 में से 5 का भाग दीजिए। क्या करना है हमको, 500 में 5 का भाग देना पड़ेगा हमको। तो देखिए यहाँ पर हम सबसे पहले लिखते हैं 500, है ना। 500 में से हमको किसका भाग देना है, 500 में से हमको 5 का भाग देना है। तो देखिए सबसे शुरू में आपको करना क्या है, 5 का पहाड़ा आपको ऐसा पढ़ना है कि 50 के आगे ना बढ़े। तो देखिए 5 दाम 50 होता है। तो देखिए हम सबसे शुरू में यहाँ पर क्या लिख देंगे, 10 लिख देंगे। 5 दम 50 हमने यहाँ पे लिख दिया 50 ऋण। अब हम इसको इसमें से घटा देंगे, 0 में से गया 0, 0 बचेगा, 5 में से 5 गया तो कितना बचेगा, 0 बचेगा। इसके बाद हम एक और अगली संख्या को उतार लेंगे। तो देखिए सिंपली से यहाँ पर करना कुछ नहीं है, पाँच शून्यम शून्य हो जाता है। तो देखिए हम यहाँ पर लिख देंगे शून्य। तो देखिए कितना यहाँ पर भी शून्य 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 हो जाएगा, तो यहाँ पर भी शून्य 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 हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसका भागफल कितना आ गया, इसका भागफल आ गया 100 आ गया इसका भागफल। तो उम्मीद है आप सभी को समझ में आ गया होगा। आपने तो वैसे सीख लिए होंगे जो पुरानी कक्षा में अच्छे से पता ही होगा कि आपको भाग कैसे देते हैं ना। अब देखिए हम प्रश्न पंद्रहवा देखते हैं। प्रश्न पंद्रहवा क्या है, अवरोही क्रम में लिखिए। यहाँ पर आपको इससे पहले मैंने बताया था आपको कि आरोही क्रम में कैसे लिखते हैं। इस प्रश्न में आपको कहा जा रहा है कि अवरोही क्रम में लिखिए। तो मैंने आपको इससे पहले बताया था अवरोही क्रम अर्थात होता है घटता हुआ क्रम। सबसे शुरू में हम सबसे बड़ी संख्या लिखते हैं, फिर उसके बाद छोटी संख्या लिखते हैं, फिर छोटी संख्या, फिर सबसे छोटी संख्या लिखते हैं। अर्थात हम इसमें संख्या को घटते हुए क्रम में लिखते हैं। देखिए संख्या कौन कौन सी दी गई है आपको, चार दशमलव नौ, चार दशमलव आठ, आठ दशमलव चार, चार दशमलव सात दो दशमलव तीन, ये सारी आपको संख्या दी गई है। तो इन्हें हम घटते हुए क्रम में लिखते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर लिख दिया सबसे शुरू में अवरोही क्रम में लिखने पर। तो छाटिए आप यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, यहाँ पर देखिए सबसे बड़ी संख्या है आठ दशमलव चार। तो सबसे पहले हम लिख देंगे आठ दशमलव चार। फिर उसके बाद देखिए उससे छोटी संख्या कौन सी है, तो देखिए छाटे यहाँ पर आठ दशमलव चार के बाद उससे छोटी संख्या कौन सी है, तो देखिए आठ दशमलव चार के बाद उससे छोटी संख्या है चार दशमलव नौ। फिर उसके बाद देखिए उससे छोटी संख्या है चार दशमलव आठ। फिर देखिए उसके बाद उससे छोटी संख्या है चार दशमलव सात। फिर उसके बाद देखिए सबसे छोटी संख्या कौन सी है, देखिए इन सभी संख्याओं में सबसे छोटी संख्या है दो दशमलव तीन। तो देखिए इस प्रकार से हमने हल कर दिए। सबसे पहले हमने सबसे बड़ी संख्या लिखे है ना, फिर उससे छोटी संख्या लिखे, फिर उससे छोटी संख्या लिखे, फिर उससे छोटी संख्या लिखे, फिर सबसे छोटी संख्या हमने लिख दी है। उम्मीद है आप सभी को समझ में आ रहा होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न सोलह हम देखते हैं। यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है, जोड़ना है। जोड़ भाग गुणा वाले सवाल भी आपको परीक्षा में पूछ लिए आते हैं ना। आपको करना क्या यहाँ पर जोड़ना है, किस किस को जोड़ना है। देखिए पहला सवाल क्या है, जीरो दशमलव पैंतालीस में आपको तीन दशमलव जीरो चार को जोड़ना है। और यहाँ पर देखिए दूसरे सवाल में आपको जीरो दशमलव पचहत्तर में एक दशमलव तैंतीस को जोड़ना है। तो देखिए हम इसे सिंपली से सोल्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर इस प्रकार से हम जोड़ना है ना, जीरो दशमलव पैंतालीस हमें तीन दशमलव जीरो चार को जोड़ना है, पहला सवाल है, है ना। तो देखिए सबसे शुरू में हम है ना दाएं तरफ से स्टार्ट करते हैं हम हल करना है ना। सबसे दाएं तरफ से हम जोड़ना या फिर घटाना करते हैं है ना, या फिर गुणा करते हैं, फिर भाग करते हैं है ना। तो देखिए पाँच में जब चार जोड़ेगा तो कितना आएगा, पाँच और चार होता है नौ होता है। अब देखिए चार में जब जीरो जुड़ेगा तो कितना आएगा, चार ही आएगा। यहाँ पर दशमलव लगा है दोनों के स्थान पर, तो हम यहाँ पर दशमलव लगा देंगे। अब देखिए जब जीरो में तीन जुड़ेगा तो कितना आंसर आ जाएगा, यहाँ पर आंसर आ जाएगा तीन दशमलव, है ना। तो देखिए टोटल आंसर कितना आ गया यहाँ पर, तीन दशमलव चार नौ आंसर आ जाएगा। अब देखिए इसके सेकंड क्वेश्चन क्या है, जीरो दशमलव पचहत्तर में आपको एक दशमलव तैंतीस को जोड़ना है। तो देखिए हम दाएं तरफ से स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर पाँच में जब हम तीन को जोड़ेंगे तो, तो कितना आंसर आ जाएगा, यहाँ पर आंसर आ जाएगा आठ। अब देखिए यहाँ पर सात में आपको तीन को जोड़ना है, तो देखिए सात में जब हम तीन को जोड़ेंगे तो आंसर कितना आएगा, दस। दस का हम लिखेंगे शून्य, यहाँ दस को शून्य लिखने पर यहाँ पर आ, कितना बन जाएगा, हासिल में एक बच जाएगा। यहाँ पर एक में हम एक को जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, दो जाएगा। दशमलव को हम यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, तो देखिए इसका आंसर कितना आ गया, दो दशमलव जीरो आठ इसका आंसर आ गया। तो कुछ इस प्रकार से सोल्व करा जाता है, पूर्व कक्षा में भी आपने सीख ही लिया होगा।
अब देखिए हम प्रश्न सत्रहवें की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न सत्रहवां क्या है, माइनस बीस से बड़े, माइनस बीस से बड़े चार पूर्णांक लिखिए। पूर्णांक अर्थात पूर्णांक हम किसे कहते हैं, पूर्णांक यानी पूर्ण संख्या, है ना। पूर्णांक बराबर से क्या होता है, पूर्णांक मतलब से पूर्ण अंक, ऐसी संख्या जो कि पूर्ण हो, जैसे कि एक दो तीन चार पाँच, है ना। अपूर्ण ना हो, अपूर्ण संख्या हम किसे कहेंगे, जैसे कि एक दशमलव एक हो गई, एक दशमलव पाँच हो गई, दो दशमलव चार हो गई, हम इन्हें अपूर्ण संख्या कहते हैं। तो आपको पूर्ण संख्या को बताना है, है ना। तो देखिए माइनस बीस से बड़े आपको लिखना है। तो देखिए यदि देखिए यहाँ पर माइनस बीस है, माइनस बीस से बड़ा क्या होगा, माइनस बीस से बड़ा होगा यहाँ पर माइनस उन्नीस, माइनस उन्नीस से बड़ा क्या होगा, माइनस अठारह, माइनस उन्नीस से अठारह से बड़ा क्या होगा, माइनस सत्रह होगा। अब यदि यहाँ पर धनात्मक रहता, देखिए यहाँ पर संख्या जो है घटते हुए क्रम में जा रही है ना, अर्थात बढ़ते हुए क्रम में जा रही है। यहाँ पर संख्या माइनस बीस से माइनस उन्नीस हुई है ना, यानी माइनस बीस से माइनस उन्नीस की तरफ जाने पर संख्या का मान बढ़ जा रहा है। लेकिन यहीं पर जैसे, जैसे कि मान के चलिए संख्या जो है वे धनात्मक रहती है, मान के चलिए धन का बीस रहता, तो देखिए प्लस का यदि बीस रहता तो संख्या का यदि हमको मान बढ़ाना तो देखिए आंसर क्या आता, बीस से बड़ा क्या होता, इक्कीस होता, इक्कीस से बड़ा बाईस होता, बाईस से बड़ा तेईस होता। तो इस प्रकार जो संख्या है धनात्मक वाली वे इस प्रकार से आगे बढ़ती है और जो ऋणात्मक वाली संख्या है वे कुछ इस प्रकार से आगे बढ़ती है। यदि माइनस बीस से छोटा हम लिखते तो माइनस बीस से छोटा क्या आता, माइनस बीस से छोटा आता माइनस उन्नीस, वो इक्कीस आ जाता। तो इस प्रकार से जो संख्या है घटते हुए क्रम में कुछ इस प्रकार से चलती है। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपको क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, माइनस बीस से बड़े चार पूर्णांक लिखिए। तो देखिए माइनस बीस से बड़े चार पूर्णांक कौन कौन से होंगे, है ना, मैंने आपको अभी बताया पूर्णांक अर्थात पूर्ण अंक कौन कौन से होंगे। तो देखिए माइनस बीस से बड़ा क्या होगा, देखिए माइनस बीस से बड़ा होगा माइनस उन्नीस, है ना। तो देखिए हम सिंपली से क्या लिखेंगे, माइनस उन्नीस, है ना। माइनस बीस से बड़ा क्या होगा, माइनस उन्नीस होगा, और माइनस उन्नीस से बड़ा क्या होगा, माइनस अठारह होगा, और माइनस अठारह से बड़ा क्या होगा, माइनस सत्रह होगा, और माइनस सत्रह से बड़ा क्या होगा, माइनस सोलह होगा। तो देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ पर चार पूर्णांकों को लिख दिया है। अब देखिए हम प्रश्न अठारहवां को देखते हैं। प्रश्न अठारहवां क्या है, ऋण चार से छोटे चार पूर्णांक लिख दिए, है ना। तो देखिए कुछ मैंने आपको अभी बताया था ना, यदि देखिए ऋण चार से बड़े हमको ऋण चार से बड़े हमको यदि पूर्णांक लिखना है तो देखिए ऋण चार से बड़ा पूर्णांक क्या होगा, ऋण तीन होगा, ऋण तीन से बड़ा पूर्णांक क्या होगा, ऋण दो होगा, और ऋण एक से बड़ा पूर्णांक क्या होगा, ऋण एक होगा, और ऋण एक से बड़ा पूर्णांक क्या होगा, शून्य होगा, शून्य से बड़ा क्या होगा, एक होगा, एक से बड़ा क्या होगा, दो। इस प्रकार से जो संख्या है वह चलती आएगी। लेकिन हमें ऋण चार से छोटे पूर्णांक को लिखना है, तो देखिए ऋण चार से छोटा क्या होगा, ऋण चार से छोटा होगा ऋण पाँच, ऋण पाँच से छोटा क्या होगा? ऋण छः, ऋण छः से छोटा क्या होगा? ऋण सात। तो देखिए इस प्रकार से यहाँ पर जो संख्या है वे घटते जाती है। तो देखिए इस प्रकार से हम हल लिख देंगे, है ना। सबसे हमने यहाँ पर डाल लिया ऋण चार से छोटे चार पूर्णांक। तो देखिए ऋण चार से छोटा क्या होगा? ऋण पाँच होगा। ऋण पाँच से छोटा क्या होगा? ऋण छः होगा। ऋण सात से छोटा क्या होगा? ऋण छः से छोटा क्या होगा? ऋण सात होगा। और ऋण सात से छोटा क्या होगा? ऋण आठ होगा। तो देखिए इस प्रकार से हमने चार पूर्णांक को लिख दिया है, है ना। और वहीं पर यदि कहा जाता कि ऋण चार से बड़े पूर्णांक लिखो, तो देखिए ऋण चार से बड़ा पूर्णांक क्या क्या होता? ऋण, ऋण तीन होता, ऋण दो होता, ऋण एक होता। इस प्रकार से जो संख्या है वह बढ़ते चली जाती है, लेकिन यहाँ पर जो संख्या है वह घट रही है। उम्मीद है आप सभी को समझ में आ रहा होगा। यदि आपको किसी प्रकार की दिक्कत जाए तो आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं, मैं आपको इसका आपको comment में जवाब दे दूंगा। तो देखिए प्रश्न उन्नीसवा हम देखते हैं। प्रश्न उन्नीसवा क्या है? बारह सौ पंद्रह को तीन से भाग दीजिए, है ना। बारह सौ पंद्रह में हमें किसका भाग देना है? तीन का भाग देना है। तो देखिए हमने यहाँ पर लिख दिया बारह सौ पंद्रह, है ना। बारह सौ पंद्रह में हमें तीन का भाग देना है। तो देखिए सबसे शुरू में हम दो संख्या लेते हैं, दो संख्या को मानकर चलते हैं। तो देखिए तीन का पहाड़ा ऐसा पड़े कि बारह से आगे ना जाए। तो देखिए आपको पता है तीन चौक कितना होता है? बारह। तो हमने लिख दिया यहाँ पर चार लिख दिया, तीन चौ तीन चौवा कितना होता है? बारह होता है, है ना। तो देखिए यहाँ पर दो में से दो गया जीरो आ गया, एक में से एक गया जीरो आ गया। हमने आगे की दो संख्या को और उठा लिया, हमने यहाँ पर लिख दिए पंद्रह। अब देखिए तीन का पहाड़ा ऐसा पढ़िए कि पंद्रह से आगे ना बढ़े। तो देखिए कितना होता है, आपको पता ही होगा, तीन या पाँच से पंद्रह होता तो हमने यहाँ पर लिख दिया पाँच लिख दिया, है ना। हमने यहाँ पर कितना लिख दिया? पाँच लिख दिया। और उसके बाद देखिए तो देखिए यहाँ पर कितना आएगा? पंद्रह आ जाएगा, है ना। तो देखिए पाँच में से पाँच गया जीरो, एक में से एक गया जीरो। तो देखिए भागफल कितना आ गया यहाँ पर, भागफल आ गया यहाँ पर पैंतालीस भागफल आ गया। अब चलिए हम इस वीडियो का आखिरी सवाल देख लेते हैं ना। तो देखिए प्रश्न बीसवा क्या है, ऋण बीस से बड़े दो पूर्णांक ज्ञात कीजिए, है ना। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था ऋण बीस से बड़े दो पूर्णांक कौन कौन से होंगे ना। देखिए ऋण बीस से बड़े हमको दो पूर्णांक ज्ञात करना है। तो देखिए ऋण बीस से बड़ा क्या होगा, ऋण बीस से बड़ा होगा ऋण उन्नीस, ऋण उन्नीस से बड़ा होगा ऋण अठारह। इस प्रकार से क्रम चलते जाएगा। तो देखिए हमको ऋण बीस से बड़े दो पूर्णांक लिखना है तो हम लिख देंगे ऋण बीस से बड़ा क्या होता है, ऋण उन्नीस होता है, और ऋण उन्नीस से बड़ा क्या होता है, ऋण अठारह होता है। तो देखिए इस प्रकार से हमने दो पूर्णांक लिख दिया। यदि यहाँ पर चार या पाँच पूर्णांक लिखने को बोलते तो हम इस प्रकार से हल करते आते हैं, ऋण उन्नीस, ऋण अठारह, ऋण सत्रह, ऋण सोलह, ऋण पंद्रह, इस प्रकार से हम हल करते आते हैं। तो उम्मीद है आप सभी को जितने सवाल समझाऊँ आप सभी को समझ में आ गए होंगे। यदि आपको किसी प्रकार दिक्कत आता है आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आपको किसी नए वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।